हेलो स्टूडेंट, सो आज अपन बात करते हैं top research institute and totally research institute in India. India के अंदर टोटल कितने research institute है, कहाँ कहाँ पे है, कौन कौन से हैं, क्या वर्क करते हैं, क्योंकि एक देश के लिए बहुत इम्पोर्टेंट है उसका इनोवेशन, उसका reserch एंड उसकी मिलिट्री एंड डिफेंस डिपार्टमेंट। ठीक है, तो यार जो है research department very very important और इंडिया के अंदर प्राइवेटली बहुत कम ऐसे हैं। तो अपन आज अपन बात करते हैं गवर्नमेंट डिपार्टमेंट्स इन reserch. बहुत सारे इंस्टीट्यूट लेकर आया हूँ मैं, एटलीस्ट चालीस से पचास इंस्टीट्यूट हैं जहाँ पे आप पढ़ाई कर सकते हो, reserch कर सकते हो, अच्छे डिपार्टमेंट्स हैं जहाँ पे आपकी जॉब्स लाखों करोड़ों की है और इंडिया के लिए एक मिसाल है, इंडिया के लिए नहीं पूरे वर्ल्ड के लिए एक मिसाल है। तो टोटली आज अपन बात करने वाले हैं research institutes in India. Okay, तो हमारा जो फर्स्ट इंस्टीट्यूट है वो है इंडियन एग्रीकल्चर research institute जो कि दिल्ली के अंदर है। Then उसके बाद आता है हमारा सेंट्रल राइस reserch institute जो कि कटक के अंदर है। तो स्टूडेंट ये जो है ये चावल के ऊपर reserch करता है। Then उसके बाद जो आता है हमारा सेंट्रल सर्जन्स reserch institute जो कि कोयम्बटूर तमिलनाडु में है। उसके बाद आता है सेंट्रल पोटैटो reserch institute जो कि आलू यानी पोटैटो पे reserch करता है। उसके बाद आता है सेंट्रल टोबैको reserch institute. यार टोबैको is ये बहुत ही मतलब खतरनाक पदार्थ है, मादक पदार्थ है और ये जो एटलीस्ट आंध्र प्रदेश के अंदर बहुत ज़्यादा पाया जाता है। तो ये जो है राजा मुंदरी के अंदर इसका एक reserch institute है, सेंट्रल टोबैको reserch institute, जहाँ पे टोबैको पे reserch होती है। उसके बाद आता है सेंट्रल रोड reserch institute जो कि दिल्ली के अंदर है। इसके अंदर भी दो डिपार्टमेंट होता है, एक नेशनल हाईवे एंड एक जो अदर हाईवे होता है, जो भी रोड बनती है हमारे देश के अंदर, सड़कें बनती हैं, तो इसका जो reserch institute है तो उसको कहा जाता है central road research institute. Okay, उसके बाद जो reserch institute आ रहे हैं, हमारा सातवां reserch institute है नेशनल शुगर reserch institute जो कि शुगर के ऊपर reserch करता है। इंडियन एलएसी reserch institute जो कि लाख जो एक पदार्थ होता है उसके ऊपर reserch करता है। Then हमारा जो आता है उसके बाद में नेशनल डेयरी reserch institute, जो भी डेयरी होती है उसके ऊपर reserch किया जाता है। तो एटलीस्ट हमारे देश के अंदर सबसे ज़्यादा जो पशु पाले जाते हैं वो एटलीस्ट हरियाणा के अंदर है। तो यहाँ पे हरियाणा में ऑलमोस्ट सारी की सारी प्रजातियाँ रहती हैं, चाहे वो भैंस हो चाहे वो गाय हो, यानी कि बफेलो एंड काउज। तो हरियाणा में करनाल डिस्ट्रिक्ट के अंदर जो है नेशनल डेयरी reserch institute है। उसके बाद जो आता है हमारा central fuel research institute Dhanbad. Okay, और धनबाद के अंदर और भी इंस्टीट्यूट्स हैं। एक इंस्टीट्यूट research institute है जिसको आईआईटी का दर्जा दे गया, दे दिया गया है, जिसको अभी हम आईआईटी धनबाद बोलते हैं। उसके बाद हमारा जो ग्यारहवा research institute है वो है सेंट्रल लेदर reserch institute, जो कि लेदर के ऊपर मेनली फोकस करता है। ओके, सो हमारा जो आगे के जो इंस्टीट्यूट है सेंट्रल माइनिंग research institute, जो कि धनबाद के अंदर है। देन हमारा आता है सेंट्रल ड्रग reserch institute, जो कि लखनऊ के अंदर है, यूपी के अंदर। पता ही है यूपी इंडिया का बहुत ही बड़ा जो है राज्य है, तो वहाँ पे जो है ड्रग के ऊपर रिसर्च किया जाता है। देन हमारा जो उसके बाद आता है इंडियन मेट्रोलॉजिकल ऑब्जर्वेटरी, जो कि पुणे के अंदर भी है और दिल्ली के अंदर भी है। ओके, देन जो है वेरी इंपॉर्टेंट है रमन reserch institute बेंगलोर के अंदर। आपने रमन प्रभाव भी सुना होगा। ओके, ये जो है इस इन्होंने ही दिया था। उसके बाद हमारा आता है सेंट्रल साइंटिफिक इंडस्ट्रियल ऑर्गेनाइजेशन, जो कि सी एस आई ओ, जो कि चंडीगढ़ के अंदर है, पंजाब के अंदर। उसके बाद आता है हमारा central salt and marine chemical research institute, जो कि भवानगढ़, एटलीस्ट जो गांधी जी के टाइम पे जो भी नमक वगैरह सारा हुआ था, गुजरात के अंदर स्थित है अभी है, ठीक है। और आगे अपन चलते हैं तो उसके बाद हमारा आता है आर्कियोलॉजी सर्वे ऑफ इंडिया, जो कि कोलकाता के अंदर है। जो भी डिजाइनिंग वगैरह होती है उस पर जो रिसर्च होती है जो वो कोलकाता के अंदर है। देन उसके बाद आता है central jute technology research institute, वो भी कोलकाता के अंदर है। वेस्ट बंगाल के अंदर बहुत ही ज़्यादा जूट प्रोड्यूस होता है। उसके बाद अगर मैं बात करूँ तो सेंट्रल कोकोनट reserch institute, यार जो भी कोकोनट आता है वो एटलीस्ट केरला के अंदर बहुत ही ज़्यादा पाया जाता है, तो केरला में इसका research institute है कोकोनट का। उसके बाद अगर मैं आगे बढ़ता हूँ, ये जो जितने भी इंस्टीट्यूट है ये जनरल नॉलेज के लिए भी बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, तो आप सभी इनका बिल्कुल गहराई से ध्यान रखें। जो भी बच्चे SSC, GD, UPSC, other competitive exams के लिए प्रिपरेशन कर रहे हैं। ओके स्टूडेंट्स, उसके बाद हम आगे बढ़ते हैं टेक्सटाइल reserch institute, जो कि अहमदाबाद गुजरात के अंदर है। देन है all India institute of medical science new Delhi, जिसका आपने नाम सुना होगा एम्स। ओके, इसके लिए नीट का एग्जाम देना पड़ता है। उसके बाद आता है हमारा नेशनल एरोनॉटिकल लेबोरेटरी, यानी कि एन ए एल जिसको हम कहा जाता है, जो कि बेंगलोर के अंदर है। उसके बाद हमारा आता है नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ ओकियोनोग्राफी, जो कि पणजी के अंदर है। ओके स्टूडेंट्स, एंड हमारा आगे आता है नेशनल जियोफिजिक्स reserch institute, जो कि हैदराबाद में है, जो कि तेलंगाना के अंदर है, ठीक है।
आगे अपन बढ़ते हैं, आगे हमारा आता है इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ पेट्रोलियम जो कि देहरादून के अंदर है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, आप इसको नोट करके रखें। इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ पेट्रोलियम, भारतीय पेट्रोलियम संस्थान। देन उसके बाद हमारा आता है सेंट्रल बिल्डिंग research institute जो कि रुड़की के अंदर है, उत्तराखंड के अंदर। तो जो भी बिल्डिंग्स वगैरह बनती है तो उसके ऊपर जो भी रिसर्च होता है। And Tata Institute of Fundamental Research Mumbai, जिसके फाउंडर है J R D Tata. Very very important question about T I O F R Mumbai Bombay. Okay, then उसके बाद आता है हाई एल्टीट्यूड रिसर्च लेबोरेटरी जो कि गुलमर्ग के अंदर है। ये जो है जम्मू कश्मीर के अंदर है, जहाँ पे मग ज़्यादा पाए जाते हैं आई थिंक, ठीक है। देन उसके बाद आता है हमारा नेशनल बोटेनिकल research institute जो कि लखनऊ के अंदर है, यूपी के अंदर, ठीक है। उसके बाद हम आगे बढ़ते हैं, हमारा इंस्टीट्यूट आता है central food technology research institute जो कि मैसूर के अंदर है। Central glass and ceramic research institute जो कि कोलकाता के अंदर है, वेस्ट बंगाल में। देन हमारा इंस्टीट्यूट आता है national environmental engineering research institute जो कि नागपुर में है, महाराष्ट्र। देन हमारा आता है central electrochemical research institute Tamil Nadu के अंदर है। Very very important question, electrochemical research institute. Then हमारा आता है Indian institute of chemical biology जो कि कोलकाता के अंदर है, ठीक है। आगे हम बढ़ते हैं, आगे हमारा reserch institute है इंडस्ट्रियल टॉक्सिकोलॉजी reserch सेंटर जो कि लखनऊ में है। Central mechanical engineering research institute Durgapur के अंदर है। अपने वहाँ पे आसपास में भिलाई वगैरह भी बहुत अच्छे अच्छे इंस्टीट्यूट है यार उधर। सेंट्रल फॉर सर्कुलर एंड जो है मोलिकुलर बायोलॉजी हैदराबाद के अंदर है। Vikram Sarabhai space centre just like ISRO का एक इंस्टीट्यूट मान सकते हो, इसरो का एक पार्ट मान सकते हो, जो कि विक्रम सर जो हमारे देश की स्पेस टेक्नोलॉजी के फाउंडर है, जो कि तिरुवनंतपुरम के अंदर है, तमिलनाडु में। देन उसके बाद आता है यूरेनियम कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया जो कि युगांडा के अंदर है, ओके। उसके बाद हमारा सबसे इम्पोर्टेंट क्वेश्चन आता है फिल्म एंड जो है टेलीविजन इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया जो कि पुणे के अंदर है, महाराष्ट्र में। Very very important question. Aryabhatta research institute जो कि नैनीताल के अंदर है, उत्तराखंड के अंदर। उसके बाद जो आता है Indian institute of remote sensing ISRO जो कि देहरादून के अंदर है, ये भी उत्तराखंड के अंदर है। ओके, देन उसके बाद आता है Indian Institute of Science University है, जिसको जो है 2020 और 21 के अंदर जो है इंडिया का टॉप जो यूनिवर्सिटी माना गया, टॉप research institute है बेंगलोर के अंदर, Indian Institute of Technology. Okay, then उसके बाद हमारा भाभा research institute आता है, this is very very important. उसके बाद जो हमारे मोस्ट इम्पोर्टेंट आता है एन आई एस सी आर को मैंने ऑलरेडी इंक्लूड कर दिया है। N I S C R is a research institute जहाँ पे आपको एडमिशन भी मिलता है, आपको नेक्स्ट का एग्जाम देना पड़ता है। देन उसके बाद आते हैं हमारे आई आई एस सी आर जो कि 2009 के अंदर स्टार्ट हुए हैं, आईसर जिनको कहा जाता है। इंडिया के अंदर टोटली सात आईसर हैं। आप उसके अंदर तीन तरह से एडमिशन ले सकते हैं, जेई एडवांस, के यू पी वाई और आई आई टी के जरिए। IISER is a very research institute, तो टोटली जो है पचास research institute हो चुके हैं।